Hello Everyone, Welcome to MS Education TV अच BSC Board विवानी के द्वारा क्लास 9th और 11th के एक्जाम डेटशिट जारी कर दी गई है इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कुन से सब्जट का जो एक्जाम है कब कंड़र्ट किया जाएगा साथी साथ एक्जाम से रिलेटटड जो इंपोर्टेंस पॉइंट है उनके बारे में भी हम डिसकस करेंगे तो सबसे उपरी आप यह आप देख सकते हैं डेटशिट थिओरी पेपर्स पर क्लास 9th और 11th एन्वेल एक्जाम मार्च 2022 डेट ओफ कमेंस्मेंट ओफ एक्जाम सत्रा तीन दोजर बाईश टाइम रहेगा साथ याट से ग्यारबजे तक तो यहां पर यह जो डेटशिट है एन्वेल एक्जाम के लिए जारी किगए क्लास 9th और 11th ठीक है कमेंस्मेंट का मतलब बतार स्टार्ट होना तो आपके जो एक्जाम है 17 मार्च 2023 से स्टार्ट रहेंगे और एक्जाम का जो टाइम रहेगा साढ़े आट से ग्यार अबजे तक सबसे फश्ट जो कॉलम है यहां पर एक्जाम की डेट दिगी है कि कौन सी तारीक को 9th क्लास के किस सब्जेट का पेपर होगा तो सबसे पहले देखिए 17 मार्च 2022 को पहला पेपर होगा 11th क्लास का Computer Science या फिर ITS का जो पेपर कंडेक्ट किया जाएगा 17 तारीक कोई क्लास 9th का जो है IT और ITS का जो पेपर कंडेक्ट किया जाएगा नेक्स यहाँ पे 19 मार्च 2022 को क्लास 11th का English Core या इलेक्टिव का अग्जाम होगा और 19 तारीक कोई क्लास 9th का Hindi सब्जेट का अग्जाम कंडेक्ट किया जाएगा नेक्स 21 मार्च को यहाँ पे क्लास 11th का Home Science का पेपर होगा और 21 तारीक को क्लास 9th का जो है किसी भी सब्जेट का पेपर कंडेक्ट है नहीं किया जाएगा 22 तारीक को क्लास 11th का पंजाबी सब्जेट का पेपर होगा और क्लास 9th का English subject का जो पेपर कंडेक्ट किया जाएगा नेक्स्ट है 24 मार्च को कलास 11 का Physics Economics जो भी आपके पास सब्जेक्ट है उसका पेपर होगा और 24 तारिक को ही कलास 9 की बात करें तो यहाँ पे सब्जेक्ट के नाम दिये गए हैं Sanskrit, Punjabi, Urdu, Retail, Security, Automobile, IT and ITS, Patient, Care, Assistant, Physical, Education and Sports, Beauty and Wellness, Travel, Tourism and Hospitality, Agriculture, Paddy, Farming, Banking and Finance Services, Banking and Insurance Services, Apparel, Fashion, Design, Physical and Health, Education, Drawing, Agriculture, Computer, Science, Home, Science, Music, Hindustani, Animal, Aspandry तो इन सब्जेक्ट में से जो भी आपके पास सब्जेक्ट है उसका पेपर जो है 9th क्लास का 24 मार्च को कंड़ेक्ट किया जाएगा Next बात करें तो 25 मार्च को क्लास 11 का Physical Education का पेपर होगा और 25 मार्च को क्लास 9 का किसी भी सब्जेक्ट का पेपर कंड़ेक्ट नहीं होगा Next 26 मार्च की बात करें तो यहाँ पे क्लास 11 का हिंदी कोरोल इलेक्टिव का जो एक्जाम होगा और इसी दिन 9th क्लास का Social Science का पेपर होगा यानिकि 26 मार्च को 28 मार्च की बात करें तो क्लास 11 का Mathematics का पेपर होगा क्लास 9 का किसी भी सब्जेक्ट का पेपर कंड़ेक्ट नहीं किया जाएगा Next 29 मार्च की बात करें तो क्लास 11 का Biology या फिर साइकलोजी का पेपर होगा और 29 मार्च को ही Class 9th का Mathematics का जो पेपर कंडेक्ट है किया जाएगा Next है 30 मार्च को यहाँ पे आप देख सकते हैं Class 11th का Political Science का पेपर होगा और 9th Class का किसी भी सब्जेट का पेपर नहीं होगा Next बात करें 31 मार्च को Class 11th का History या फिर Business Study का पेपर होगा और 31 मार्च को ही Class 9th का Science Subject का जो पेपर कंडेक्ट किया जाएगा Next है 1 अपरेल को Class 11th का Chemistry Accountancy या Public Administration का पेपर होगा और उसी दिन ही आप आप देखते हैं Class 9th का Sunscrit Site का जो पेपर कंडेक्ट किया जाएगा यानि कि लगबग जो पेपर है 9th क्लास की जो मेंन सब्जेक्ट जो है वो कवर होचके है साइंस तक यानि कि 9th क्लास की जो पेपर है Last पेपर यहाँ पे आप देखते हैं एक तरीके से जो ही कतिस मार्च को खतम हो जाएगे Main सब्जेक्ट की बात करा हूँ मैं Next 2 April को यहाँ पे Class 11th का संस्क्रित उर्दू या Bio Technology का पेपर होगा इसी दिन यहाँ पे देखे संस्क्रित व्यागरनी है सभी के पास नहीं होती है गुरुकुल वगरा में होती है Next 4 April को यहाँ पे देखी पेपर यह 9th क्लास की यहाँ तक कंप्लीट होचके है Main जो पेपर है लास्ट जो साइंस का था बाकि यह जो सब्जेक्ट पेपर है यह गुरुकुल वगरा में होते हैं Next 4 April को यहाँ पे अगर हम बात करें 4 April को Class 11th का Sociology of Internship का जो अक्जाम होगा और इससे आगे जो है 9th क्लास के कोई भी पेपर नहीं है क्योंकि जो कंप्लिट हो चुके हैं इसके आगे Next बात करें तो 5 April को Class 11th का Fine Arts का पेपर होगा और 6 April को Class 11th का जो रोफी का पेपर होगा Next बात करें 7 तरिक को 7 April को यहाँ पे देखी Class 11th का Music Hindustani का पेपर होगा या फिर आपका है सकते हैं फिलोसोपी का जो पेपर कंप्लिट है क्या जाएगा Next 8 April को यहाँ पे देखी है Class 11th के कौन-कौन से सब्जट का पेपर होगा Retail, Automobile, IT and ITS, Patient Care Assistant, Physical, Education and Sports, Beauty and Wellness Office, Secretary, SIP and Stenography in Hindiya, English Travel, Tourism and Hospitality, Agriculture, Paddy, Farming, Media Animation Banking and Finance Services, Banking and Insurance Services, Apparel Fashion Design इन सभी का पेपर जो आठ तारीक को कंड़ेट के जाएगा 8 April को 9 April की बात करें तो यहाँ पे देखी है Military Science या डान्स या फिर Agriculture का जो पेपर कंड़ेट होगा Next यह सभी पेपर देखी सकते हैं 11, 12, 13 को यह जो पेपर हैं गुरुकुल वगरा में जो है कंड़ेट किये जाते हैं संस्क्रत साइटेवेद, सिदान्द संस्क्रत व्याकरन बागय को बाग दो तो अगर हम बात करें लेवंध क्लास की तो में जो सब्जेक्ट है लग बग यहाँ तक कंप्लिट हो चुके हैं कि यह मान के चलो कि लास्ट जो पेपर है यहाँ पे आपका आर्थ है कंप्लिट हो चुका है तो मिलिटरी साइश या अगरी कल से यह भी जो सभी स्टूडेंट के पास नहीं होती बागी अगर आप एक्चुल में मानते हैं तो आप यह मान के चल सकते हैं नो अप्रेल को जो है लास्ट पेपर होगे उसके बाद यह जो पेपर नीचे की दिये गए है यह उप्सनल वारों के लिए हैं कहने का मतलब यह सपेसल है गुरुकलों बगरा के लिए वहाँ पे जो एक्जाम होते हैं उनके लिए आपको इंपोर्डेंट्स पॉइंट है जिनको आपको ध्यान में रखना है देखिए इसमें फ्रेस्ट जो पॉइंट दिया गया है कि डिफरेंट लिए बल जो परसन होते हैं यानि कि जिनके आखों में आथ पैर में कोई दिक्कत बगरा होती है कान में दिक्कत होती है या फिर permanently disabled जो लिख नहीं सकते है तो उनको क्या किया जाएगा किसी और वैक्ति से जो अपना पेपर वगरा करवा सकते हैं और यहाँ पे उसको 20 मिनट एक्स्ट्रा मिलेंगे एक गंटे में यानि कि आप दियान से समझे से 20 मिनट एक इसको एक्स्ट्रा दी जाएंगी नेक्स सेगंड पॉइंट की बात करें तो इसमें बतायागा कि कंडिडेट विल ब्रिंग दियर ओवन लोग ट्रिगनोमेटरी टेबल एंड स्टेंसिल फोर मैप्स एंड कैन यूज कलर पैंसिल इन साइंस सब्जेक्ट उनली तो कंडिडेट अपने साथ पेपर में लोग ट्रिगनोमेटरी टेबल या फिस्टेंसिल वगरा यूज कर सकते हैं कलर पैंसिल भी यूज कर सकते हैं साइंस सब्जेक्ट में तो यह अपनी साथ लिजा सकते हैं थार्ड पॉइंट में बताया गया है कि आप अपनी जो है वाटर बोटल साथ लिजा सकते हैं, नेच्ट पॉइंट में बताया गया है कि कंडिडेट मस्ट करी यह इसमें जो एंड सैनिटाइजर, मास्क वर आपको यूज करना है, फिजिकल दिस्टेंस का ध्यान रखना है, फिफ्ट पॉइंट में बताया गया है कि एग्जामिनी मस्ट गेट थेमसेल वेक्सिनेटेड प्रेयर तू टेकिंग देग्जामिनेशन, यहां पर एग्जामिनी का मतलब होता है, जो पेपर देने वाड़ा है, यानि कि जो भी कंडिडेट पेपर दोगा उसको एग्जामिनी बोलते हैं, और इसको vaccination लगवानी जरूरी हो और vaccination से पहले देखें यहाँ पर vaccination word यूज किया गया है और साथ में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर word यूज किया गया है MASHT मश्ट का मतलब यह होता है कि compulsory है आपको vaccination लगवानी अगर नहीं लगवा यह तो आप जल्दी से लगवा ले ठीक है तो यहाँ तक जो वीडियो अपनी complete हो चुकी थी और यह जो date sheet आप देखेंगे चार मार्स 2022 को जारी की गई है और यह बिल्कुल official date sheet है आप HBSC के official site sheet को डाउनलोड कर सकते हैं अब मैं आपको बताता हूँ यदि आपको class 9th या 11th के previous year के sold question paper बगरा देखने है तो आप में YouTube channel के उपर जाके देख सकते हैं और यदि आपको previous year के question paper और उनकी answer की PDF डाउनलोड करनी है तो उसका link आपको इसी video के description मिल जाएगा वहाँ से आप जो इनको डाउनलोड कर सकते हैं साथ यहाथ यदि आप मुझे Facebook, Instagram और Telegram पर follow करना चाहते हैं तो उसका link भी आपको इसी video के description मिल जाएगा वहाँ से आप मुझे डाउनलोड कर सकते हैं थैंक्स पर वोचिंग